ओके, यानि कि अभी हम लोग क्या सीखें? कि parts of a speech, यानि कि a speech के जो family है, family member के हम लोग नाम जान रहे थे, है ना? तो पहले family member के नाम क्या है? noun, और दूसरा, pronoun, तीसरा, verb, चौथा, adverb, पाँचवा, adjective, छठा, preposition, सातवा, conjunction, और आठवा, interjection, कोई दिकर, very good, अब जानिये कि noun के भी अलग अलग जो है, क्या है? family member है, मान लिजिए कि ये दादा, ये दादा हो गए, तो ये दादा के आठ पुत्र हो गए, आठ अउलाद हो गए, सजमर ये ना? अब जब ये दादा हो गए, दादा के आठ पुत्र है, तो अब नाउन के भी अलग अलग पुत्र होंगे, जो हम बाद में, कलास में देखिएगा, तो इसके पांच पुत्र है, अब मोडन गरामर का अउसर देखिएगा, तो तीन पुत्र है, एक और exception में आते हैं, जिसा हम मास, कमा, नाउन कहते हैं, जो हर एक्जाम में पूछता है, एकदम इस्थिरता पुर्भा केरफुली मेरा कलास करना है, कॉम्प्ट राउन के भी है, वर्ब के भी है, एडवर्ब के भी है, एडजेक्टिब के भी है, प्री पोजीशन के भी है, कंजक्शन के भी है, और इंटर्जेक्शन के भी है, यानि कि पार्ट्स अपे स्पीच, कि फेमली जब देखिएगा न, तो आपको राउन का खंदान याद आने लेगा, चुकि रामयन में, जब रावन का खंदान देखीएगा न, था अपको पते नहीं चल लेगे कोण पोता है, कोण बेटा है, कोण यतना जादा उसका खंदान है, उसी तरह से भी इसका क्या है, सब खंदान है समझ लिजिए, क्या है? खंदान है, जो सब को आपको जानना ज़रूरी है कोई दिकत कोई दिकत चलिए अभी सारे चीजों को हम लोग बारी बारी से जानेंगे बस थोड़ा सा जहीं इस पर फोकस कर दे रहें ताकि जो है आप लोग को कोई परसानी ना हो नाउन क्या है तो जान लीजिए जो भी आपके आख से यह देख रहा है नाउन है मेरा हेर दिख रहा है नाउन है पंखा दिख रहा है नाउन है क्या है सब नाउन है अब नाउन में कौन सा नाउन है अब इसके अंदर आएंगे तो पढ़ेंगे कौन प्रोपर नाउन है कौन कमन नाउन है कौन मेटरियल नाउन है कौन अबस्ट तो आपने देख लिए कि जो भी आख से दिख रहा हर चीज नाउन है, everything is noun, noun is a naming word, सजमारी है, उसी तरह से pronoun क्या है, तो noun के बदले आने वाले सब्द, pronoun कहलाते हैं, वर्ब क्या है, तो जिससे होने या कुछ करने का बोद होता है उसे, वर्ब कहते हैं, सजमारी है ना, अब वर्ब का अलग अलग पार्ट है कि कौन एक्सन वर्ब है, कौन एक्जुली वर्ब है, कौन माजिनल वर्ब है, सजमारी है, तो वर्ब में जाएंगे तो यह चीज मिलेगा, उसके बाद जाद यह एडवर्ब, एडवर्ब के बहुत सारे family member है, एडवर्ब of place है, of manner है, बहुत सारे चीज है इसमें, जो हम लोग बारी-बारी से पढ़ेंगे, उसके बाद adjective देख लीजिए, adjective क्या है, तो जो नाउन या पर नाउन के विसेस्ता को बतलाता है, जो नाउन या पर नाउन के अच्छाई और बुराई को बतलाता है, उसे हम adjective कहते हैं, उसमें बहुत सारे चीज है पढ़ना है, इसका बहुत सारा family member है, उसी तरह साजे प्री-पोजीशन, प्री-पोजीशन क्या है, जब किसी वाक्य में, किसी वर्ड के पहले, जुड़कर उस वर्ड को दूसरे वर्ड के साथ संबंध बतावे, उसे हम प्री-पोजीशन कहते हैं, ज कोई ब्रेक्ती कामरा तो हो नहीं सकता, तो में क्या है, प्री-पोजीशन है, जब इसको हम लोग डीटेल में पढ़ेंगे, तो सब चीज समझ में आएगा, एक दम बारीकी से समझ में आएगा, उके, चलिए, उसके बाद क्या है, कंजक्शन, कंजक्शन क्या करता है, तो जोडता है, जैसे देख रहे हैं, यह जुड़ा है, यहां से जुड़ा है, यह जुड़ा है, तभी मुड़ रहा है, उसी तरह से एक वर्ड को दूसरे वर्ड से जोड़ा जाता है, तो जो सब जोडने का काम करता है, उसे कंजक्शन कहते हैं, एक वाके को दूसरे वाके से जोड़ा जाता है, तो जो वर्ड जोड़ता है, उसे हम conjunction कहते हैं, समझमारी है, चले, इसका भी अलग-अलग family member है, हम लोग देखेंगे बारी-बारी से, उसके बाद करें कि interjection, अब interjection क्या है, समझमारी है, तो जब हम आश्चर्ज करते हैं, जैसे हम कहें कि संजी उसवर मर गए, तो आश्चर्ज हो रहा है न, तो यह सब क्या हो गया, यह सब interjection है, करते हैं कि बुढ़िया सराप दी, या बुढ़िया हमें आशिरबाद दी कि तुम्हें आउलाद होगा, तुम्हें एक आउलाद हो, खुदा करे कि तुम्हारा सत्यनास हो जाए, भागवान करे त तुम्हें एक आउलाद हो जाए, जीया लखिया होखा, जुग जुग जीया, एक भजपूरी में गाना आए था, बड़ी, कि महला में लेहले जनामवा, महला में लेहले ले, पता नहीं कैसे भजपूरी में गाना है, कि महला में लेहले जनामवा लानवा, कि महला में सोर चल हूँ तो ऐसे चीजों पर राजा को लोग बढ़ाई देता होगा ठीके ना यह आपको कोई बढ़ाई दे रहा है कोई आपको सराप दे रहा है तो यह सारा चीज इंटर्जेक्शन में पढ़ना है ठीके ना कि खुदा करें आपको एक आउलाद हो जाए भागवान करें आ तो यह सारे चीज किसमें पढ़ना है इंटर्जेक्शन में तो अभी तक हम लोग क्या देख रहे थे पार्ट्स ओफ एस्पीच और कल के क्लास में मैंने पढ़ाया था कि ग्रामर क्या है व्याकरण किसे कहते हैं तो आज हम लोग का दूसरा दिन है यह हम ग्रामर के पहला चेप्टर मैंने आप शुरू किया था पार्ट्स ओफ एस्पीच और अभी मैंने प्रोमिस क्या किया था आप लोगों से कि इंगलिस बोलने के लिए जो आपकी सबसे बड़ी प्रोब्लम है वर्ड मिनिंग उस पर तीन जो है रूल मैंने बताया था जो मेरी अपने रिसर् कि एक रूल पर कम सकंद 2, 4, 5, 10,000 वर्ड मिनिंग याद हो जाएगा बिना लिखे हुए ऐसा था ना आज भी मैं तीन रूल बताने जा रहा हूँ एक्टम ध्यान पूरबक सुनिएगा चुकि ये ग्रामर का पार्ट अभी हम लोग पढ़ रहे थे अब आईए हम लोग जल्दी बूलिए आप लोग वाइड क्या सीखेंगे हम लोग वर्ड सीखेंगे ओके वर्ड में जो है सबसे पहला रूल जो है आज हम बताएगे चुकि तीन रूल बता चुके है तो आईए निसको हम चौथा रूल कर दे रहे हैं ठीक है ना यानि कि चौथा रूल आज हम लोग चौथा रहे हैं तो याद रखना है एड्जेक्टिव प्लस पी अपी अन मतलाब पुल्रल नाउन पी अन मतलाब पुल्रल नाउन जैसे बूक से बूक्स में से पैंस बॉध गल से लिडर्ट्स समझ में आ रही है सबको और एडजेक्टि भी सबको समझ में आ रही होगी चुक्छ कि अभी थोड़ा सा फोकस डाले थे ना एड्जेक्टीव पर ठीक है ना कि जो सब्द नाउन या पर नाउन के अच्छाई या बुराई को बतलाता है उसे हम एड्जेक्टीव कहते हैं कोई दिकत वरी कुछ यहाँ पर एक चीज और जान लेना है जब एड्जेक्टीव के ब जैसे तो याद रखिए जैसे ग्रेट क्या है एड्जेक्टीव है ना ग्रेट मने महान और इसमें जोड़ दीजिए ग्रेट अब समझ लेता है यह करना कि पुलल नाउन तो लीडर का पुलल क्या हो गया एस लग गया तो लीडर्स हो गया यादि कि ग्रेट लीडर्स अब इसका हिंदी क्या निकलेगा महान महान नेता अब आपको संटेज बोल ला हो कि 1947 के पहले भारत में महान महान नेता थे तो क्या कहेंगे बिफोर 1947 देया वर ग्रेट लीडर्स इन इंडिया असान होने लगा ना तो वर्ड मिनिंग जरूरी है ओके चलिए दूसरा वर्ड देखते है इंडियेंट आइस में जोड़ दीजिए एस्टूडेंट्स देखे यहां भी क्या लग गया एस लग गया है ब बतलब पुलल हो गया यहने कि पलल ना palms और Intelligent क्या है adjective है तो intelligent estimates मतलब तेज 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 विधार्थी क्या हुआ तेज तेज विधार्थी सच बार ही है अब करना क्या है कि एक अलग से सीख लेना है, फुल ओफ मतलब से भरा हुआ, क्या हुआ, से भरा हुआ, ठीक है, आप जान लिये न, कि फुल ओफ मतलब होता है, से भरा हुआ, जैसे फुल ओफ क्रिमिनल्स, अप राधियों से भरा हुआ, Full of Leaders नेताओं से भरा हुआ Full of Money पैसों से भरा हुआ Full of Students विदार्थियों से भरा हुआ अब हम कहेंगे कि My Class is Full of Intelligent Students मेरा Class तेज तेज विदार्थियों से भरा हुआ है India is Full of Great Leaders Intelligent Leaders यहाँ पर Leader कर दीजिए My college is full of intelligent students चुकि आपको रास्ते पता चल गया तो जहां मन कर वहाँ जा सकते हैं संजमारी है कोई दिकत अब कहेंगे There are intelligent students in Jamia College in Gen.E.U in Science College पतना There are intelligent students in BBC Public School Siwan आप लोग उसी का product है ना BBC Public School Siwan आप लोग बोलते रही है ताकि मेरे जो online बच्चे हैं उनको भी पता चले कि आप लोग offline में पढ़ रहे हैं है ना BBC Public School के एस्ट्वेंट आप लोग तो जितने भी BBC Public School के एस्ट्वेंट है उनके लिए great opportunity है best opportunity है grammar और spoken सीखने का और BBC Public School के आलावा जो बच्चे हैं इंडिया के कहीं के भी बच्चे हैं वर्ल्ड के कहीं के भी बच्चे हैं आज ही आप जोईन कर लिजिए English Plus भाई संजीव सीवानी आपको grammar ना समझ माए spoken ना समझ माए ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि मैं पेसे से writer हूँ अपने किताब भी दिखाऊंगा अपने channel का नाम भी बताऊंगा और अपने app का भी नाम बताऊंगा ओके पहले word meaning बनाना हम लोग सीख ले फिर देखते हैं चलिए तो यह दूसरा word था तीसरा जैसे black मतलब क्या होता है black मने काला चाहे काली आईस में जोड़ दीजिए black girls मतलब काली-काली लड़किया आई यहाँ पर girls के जगे पर अगर आप boys कर दे रहे हैं तो क्या हो जाएगा काले-काले लड़के क्या सहील मैं आपको नहीं कह रहा हूँ ज़्यादा नहीं कह बढ़ा हूँ ओके चलो तो black boys मतलब काले-काले लड़के आप black girls मतलब काली-काली लड़किया कहेंगे your class is full of black girls my class is full of black boys कहेंगे no sir my class is full of beautiful girls चलो यह भी जान लो beautiful girls मतलब सुंदर-सुंदर लड़किया तो कह सकते हैंगे no sir my class is not full of black girls on the contrary my class is full of beautiful girls यानि के मेरी class सुंदर-सुंदर लड़कियों से भरा हुआ है just like काश्मीरी girls काश्मीरी is full of beautiful girls यानि काश्मीर जो सुंदर-सुंदर लड़कियों से बरा होगा है अपने याँ भी जे देखिएगा ठंडे के दिनों में जब लोग कंबल ओड़ता है चादर ओढ़े रहता है सुटर पहने रहता है तो उस समय गोरे हो जाता है अज अब गर्मी आती है माई गॉड लगता एक कोले के खान से निकले में देखिए ये पसीना निकल रहा है बहुत महनत है पढ़ाने में महनत है बाहर निकलो तो धूप है और मेरे यसी थोड़ा सा टेकनिकलिया जो है गरवडी हो गई है इसलिए मैं छमाच आऊंगा बट कलास मज़दार दूँगा ओगे चले तो ब्यूटिफुल गॉट्वल मतलब सुन्दर सुन्दर लड़किया अब आपको करना क्या है एडजेक्टिव लगाना है पुलना उन लगाना है चुकि एडजेक्टिव तो अंगीनत है न कितना हम लिखाते रहेंगे टेक्निक पता चल जाना चाहिए चुकि आप से कहा देंगे फाय्ट तो फाय्ट गल्स मतलब मोटी मोटी लड़किया उन फैट बॉइज मतलब मोटे मोटे लड़किया तीन गल्स तीन बॉइज टॉल बॉइज लंबे लंबे लड़किया, अब फुलिस पीपल, मुर्ख मुर्ख लड़किया, फुलिस बॉइज, अब डेंजरस पीपल, खतरनाक खतरनाक लोग, अब डेंजरस लीडर्स, खतरनाक खतरनाक नेता, कहेंगे कि UP is full of dangerous leaders UP जो है खतरनाक खतरनाक नेताओं से भरा हुआ है क्योंकि no sir, बिहार is also full of dangerous leaders बिहार भी खतरनाक खतरनाक नेताओं से भरा हुआ है हर्याना और पंजाब are also full of dangerous leaders मैं हर्याना पंजाब दोनों की बात कर रहा हूँ अभी मैं वहाँ से घूम कर आया हूँ हर्याना is full of dangerous people dangerous leaders पंजाब is full of dangerous leaders तो आपको जो है टेकनिक मिल गया अब आप तो हजारों के संख्या में वर्ड बना सकते हैं इसलिए मैंने पहले दिन बोला था कि एक मिनट में 1000 वर्ड, दो मिनट में 2500 वर्ड में 5000 अब जराँ सोचिये कि जितने एड्जेक्टिव होंगे सब में पुलल नावन लगा दो और एक नया वर्ड बना दो कोई दिक्कर? नो सब्सक्राइब ते रूल नमर चौथा था आईये जो हम लोग रूल नमर पांच वा देखते हैं सब्सक्राइब